नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
भारत माता के वीर सपूत कनान शहर निवासी शहिद प्रकाश देशमुख के स्मृति दिन के अवसर पर कनान भाजपा की ओर से शहीद चौक कनान में उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस श्रद्धांजलि कार्यक्रम में प्रमुख रूप से उनके परिजन लीला देशमुख, प्रदीप देशमुख, रायभान देशमुख के साथ साथ भाजपा ओबीसी मोर्चा के जिला महामंत्री राम दिवटे, अनुसूचित जाति मोर्चा जिला उपाध्यक्ष रिंकेश चौरे, महिला आघाड़ी जिला उपाध्यक्ष स्वाति पाठक, शालिनी बर्वे, मंत्री पौर्णिमा दुबे, महिला तालुका अध्यक्ष सरिता लसुते, कामेश्वर शर्मा, शहर अध्यक्ष डॉक्टर मनोहर पाठक, महामंत्री सुनील लाड़ेकर, नगरसेवक राजेंद्र शेंद्रे, नगरसेविका अनिता पाटिल, शहर महिला अध्यक्ष तुलेशा नानवटकर, महामंत्री सुषमा मस्के, प्रतीक्षा चौरे, सुनंदा दिवटे, अजय लोंढे, अमोल साकोरे, सचिन वासनिक, चंद्रगुप्त पानतावने, शैलेश शेलके, ऋषभ बावनकर, अमन घोड़ेसवार, मयूर माटे, दीपनकर गजभिये आदि भाजपा पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। काटोल तहसील के किसानों की मौत होती है तो काटोल कृषि उपज मंडी की ओर से मुआवजे के तौर पर विशेष निधि का प्रबंध किया जाता है। इसी के तहत हाल ही में दस हजार रुपये का चेक सोनखाब निवासी किसान विनायक रामराव जी वाघाड़े के परिजनों को दिया गया। दरअसल उनकी मौत इलेक्ट्रिक शॉक की वजह से हुई थी। मृतक की पत्नी अर्चना विनायक वाघाड़े को अकस्मात मृत्यु मदद निधि से दस हजार रुपये का धनादेश कृषि उपज मंडी समिति के सभापति चरण सिंह ठाकुर के हाथों दिया गया। इस अवसर पर उपसभापति गंगाधर झलके, संचालक दिनेश ठाकरे, किशोर गाड़वे, दिगंबर धवड़, हेमंत जिचकार, प्रवीण अड़किने, यादव तातोड़े, मोहन मुन्ने, संचालिका नीलू भोंगाड़े, सचिव पराग दाते, नितिन नागपुरे, देवेंद्र कालमेघ आदि उपस्थित थे। कामठी नगर परिषद में अध्यक्ष, उपाध्यक्ष एवं नगर सेवकों के पाँच वर्ष कार्यकाल का अंत शुक्रवार को हुआ। इस अवसर पर कामठी नगर परिषद कार्यालय में आयोजित समारोह में उन्हें भावभीनी विदाई दी गई। इस अवसर पर नगर परिषद के अध्यक्ष मोहम्मद शाहजहां अंसारी, उपाध्यक्ष ऐफाज अहमद, नगर परिषद में विपक्ष के नेता लाल सिंह यादव, मुख्याधिकारी संदीप बोरकर सहित प्रतीक पडोले, धर्मपाल मानवटकर, राजू पुलकमवार, संध्या उज्ज्वल रायबोले, पिंकी वैद्य, हर्षा यादव, सुषमा शिलाम, स्नेहलता गजभिये, सरोज सिद्धार्थ रंगारी, नगर परिषद अधिकारी नितिन चौहान, संजय जायसवाल, अवी चौधरी, आबासो मुड़े, प्रदीप भोकरे, विनोद मेहरोलिया, मंगेश लाड़े, शेवंती हड़ोती, प्रदीप तांबे, माधुरी घोड़ेसवार, गायत्री शेंद्रे, नरेश कलसे, विजय मेथिया, दर्शन गोंडाने, वीरेंद्र ढोके, रंजीत माटे, राकापा अल्पसंख्यक सेल के राष्ट्रीय महासचिव नौशाद सिद्दीकी, भाजपा शहर महामंत्री उज्ज्वल रायबोले आदि उपस्थित थे।
राज्य के 1440 गांवों का भूजल स्तर खतरे के निशान से नीचे चला गया है। अब केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय, अटल भूजल योजना तथा केंद्रीय भूजल बोर्ड विकास यंत्रणा और इन सभी विभागों के अधिकारी जल सर्वेक्षण तथा जल संवर्धन के लिए नियमित रूप से ग्रामीणों का सहयोग करेंगे। यह जानकारी महाराष्ट्र राज्य केंद्रीय भूजल विकास यंत्रणा के आयुक्त चिंतामन राव जोशी द्वारा गुरुवार को काटोल तालुका के ग्राम पंचायत धुरखेड़ा और चिखली मसोद में दी गई। जल संसाधन मंत्रालय केंद्रीय भूजल बोर्ड के साथ साथ सद्भावना ग्रामीण विकास संस्था वर्धा और सौहार्द प्रशिक्षण संस्थान गोंदिया ने संयुक्त रूप से महिला और पुरुष किसानों, खेतीहर मजदूरों और महिला स्वयं सहायता समूहों के लिए एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया। यह कार्यशाला अपने गांव तथा क्षेत्र से बहते हुए पानी को रोककर अपने क्षेत्र का भूजल स्तर बढ़ाने के उपायों पर आधारित थी। इस अवसर पर आयुक्त चिंतामन राव जोशी द्वारा भूजल स्तर बढ़ाने के उपायों पर विस्तार पूर्वक जानकारी दी गई। महाराष्ट्र राज्य भूजल विकास प्राधिकरण पुणे तथा nagpur के वरिष्ठ भूजल वैज्ञानिकों एवं अधिकारियों ने कार्यशाला का मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर धुरखेड़ा के सरपंच विठ्ठलराव उके, उपसरपंच सुदर्शन जोड़े सहित सभी ग्राम पंचायत सदस्य, किसान एवं ग्रामवासी उपस्थित थे। हाल ही में हिंगनघाट की शिक्षिका अंकिता को आग लगाने वाले नराधम विक्की नगराले को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। इस पर वर्धा जिले के पालक मंत्री एवं राज्य के खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने कहा कि यह भारतीय न्याय व्यवस्था की जीत है। जिले में बहुचर्चित अंकिता हत्याकांड का नतीजा महिलाओं के खिलाफ वारदातों को अंजाम देने वाले तमाम अपराधियों के मुंह पर तमाचा है। हालांकि यह सच है कि इस फैसले से अंकिता को वापस तो नहीं लाया जा सकता, लेकिन न्याय व्यवस्था ने मृतक अंकिता के परिवार और समाज को राहत देने की कोशिश की है। यह क्षति अपूरणीय है, लेकिन कुछ हद तक इस फैसले से उन्हें सुकून मिला और कहीं ना कहीं इस निर्णय की वजह से मृत अंकिता की आत्मा को शांति मिलेगी। विशेष लोक अभियोजक एडवोकेट उज्ज्वल निकम को धन्यवाद। पालक मंत्री सुनील केदार ने कहा कि महाराष्ट्र एक प्रगतिशील सोच वाला राज्य है और महिलाओं के साथ किसी भी तरह का अन्याय सरकार और पुलिस प्रशासन कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। राज साहेब ठाकरे की विकासात्मक विचारधारा में विश्वास रखते हुए nagpur जिले के हिंगना विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत ईसासनी के ग्रामीणों का भव्य पार्टी प्रवेश और ईसासनी शाखा उद्घाटन समारोह मनसे नेता हेमंत गडकरी के तत्वावधान में आयोजित किया गया। इस अवसर पर सैकड़ों महिलाएं एवं पुरुष मनसे में शामिल हुए। हेमंत गडकरी ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों में जनप्रतिनिधियों की लापरवाही के कारण लोगों की आखिरी उम्मीद महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ही है, इसलिए कई लोग मनसे में प्रवेश कर रहे हैं। हेमंत गडकरी ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि मनसे से जनता का विश्वास कभी नहीं टूटेगा। मंच पर जिला उपाध्यक्ष योगेश चनापे, nagpur ग्रामीण वाहतूक सेना के सरचिटणीस महेश शाहू, संगठक मुकेश देवगड़े, तालुका उपाध्यक्ष गणेश बरवड़कर, जिला परिषद सर्कल अध्यक्ष रोशन वडुले, विनोद आवारी, राहुल चोपड़े उपस्थित थे। कार्यक्रम को सफल बनाने शाखाध्यक्ष श्रीकांत बुधे, उपाध्यक्ष सागर शेंद्रे, उपाध्यक्ष प्रशांत गौर, धर्मेंद्र डोंगरे, शाखा सचिव फुलचंद गाड़ापेले, महिला सेना पदाधिकारी संध्या गाड़ापेले, ललिता शेंद्रे, सुधा परतेती, लोकेश शाहू, धनराज चौधरी, रंजीत पटले, कैलाश म्हात्रे, राजेश किलसरपे, गंगाराम बोपचे, राजू राउत, मदन कुंबले, रतन परतेती, सुमित शेंद्रे, लोकेश सोनवाने, हर्षल ढोले, देवानंद शेंद्रे, गोलू म्हात्रे ने अथक प्रयास किए। राज्य में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के सुपोषण अभियान के तहत बच्चों के पोषण स्तर का वजन मापन एवं पोषक आहार का वितरण शुक्रवार को येरखेड़ा ग्राम पंचायत स्थित बीबी कॉलोनी वार्ड पाँच में आंगनवाड़ी केंद्र नंबर दस में पंचायत समिति सदस्य सुमेध रंगारी की उपस्थिति में किया गया। इस अवसर पर पंचायत समिति सदस्य सुमेध रंगारी द्वारा सरकार की योजनाओं के तहत कुपोषित बच्चों को पोषक आहार के वितरण का संचालन किया गया। घर जाके पोषक आहारों का वितरण किया गया और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को अच्छा कार्य करने पर बधाई दी गई। उल्लेखनीय है कि गंभीर रूप से कुपोषित बच्चों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए सुमेध रंगारी के मार्गदर्शन में हमर सुपोषित अभियान का तेजी से क्रियान्वयन किया जा रहा है। इस अवसर पर अशोक रामटेके, राजेश सरोदे, मोहम्मद रेहान अंसारी, मोहम्मद अली, मोहम्मद नईम, शब्बीर अहमद, आंगनवाड़ी सेविका सीमा गजबिये, आंगनवाड़ी सेविका रजनी महाजन आदि उपस्थित थे। हाल ही में सावनेर तालुका स्वास्थ्य विभाग की ओर से कुष्ठ रोग के निर्मूलन तथा जनजागृति के लिए मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बड़ेगांव के चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर सी टी चरजन ने हरी झंडी दिखाकर मैराथन दौड़ का शुभारंभ किया। मैराथन में तालुका स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर प्रशांत वाघ, कुष्ठ रोग अधिकारी कीर्ति महाजन, भारती बावनकुले, सविता चौधरी, बोड़खे, अक्षय खंडाले समेत स्वास्थ्य विभाग के कई अधिकारी, कर्मचारी एवं आशा सेविकाएं मौजूद थी। कुष्ठ रोग के निर्मूलन हेतु तालुका के साप्ताहिक बाजारों में दावंडी के माध्यम से जनजागृति की जा रही है। कुष्ठ रोग मत छुपाओ, दवाएं नियमित, कुष्ठ रोग के लक्षण नजर आते ही प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचकर इलाज करें, यह बीमारी ना इलाज नहीं है आदि घोषणाएं की गई। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति द्वारा डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पुतले के पास माता रमाई के 122वीं जयंती के अवसर पर बार्टी के काटोल तालुका समता दूत मोहन पांडे के हाथों माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी गई। साथ ही कार्यक्रम के अध्यक्ष तानबा शिंगारे ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर एवं माता रमाई के योगदानों पर प्रकाश डाला। भाऊराव ढोने ने प्रास्ताविक भाषण दिया। इस अवसर पर गायिका शशिकला शिंगारे, जीजा गौली, शकुंतला तायड़े, कौसा चरपे, शकुंतला ढोने, अश्विनी नाइक, पंच कुमेरिया, बेबी ढवराल, गायक अशोक नायक, नंदकिशोर बेहनिया, कवि दिलीप शापा, मोहन नरेंद्र धवराव, भीमराव कालबांडे, मनोज वाघधरे, रितेश शिंगारे, अशोक गायकवाड़ आदि उपस्थित थे। गजानन धवराल ने मान्यवरों का आभार माना।
आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
एकात्म मानवतावाद का संदेश देने वाले भारतीय संस्कृति के ज्ञाता और भारतीय जनसंघ के पूर्व अध्यक्ष पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि के अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, महिला व बाल कल्याण समिति के अध्यक्ष दिव्या धुर्डे, नगर सेवक संदीप जाधव व सुनील अग्रवाल ने मनपा मुख्यालय और मनपा सत्ता पक्ष नेता के कार्यालय में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की तस्वीर पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। मान्यवरों द्वारा उनके अपार योगदानों पर प्रकाश डाला गया। आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर nagpur महानगर पालिका शहर में 75 वंदे मातरम नगर स्वास्थ्य सुविधा केंद्रों की स्थापना कर रहा है। इसी कड़ी में हनुमान नगर जोन के अंतर्गत सोमवारी पेठ स्थित वंदे मातरम नागरिक स्वास्थ्य सुविधा केंद्र में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर भवन का उद्घाटन महापौर दयाशंकर तिवारी ने शुक्रवार को किया। इस अवसर पर वरिष्ठ नगर सेवक सतीश होले, वरिष्ठ नगर सेवक डॉक्टर रविंद्र छोटू भोयर, चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर, सहायक स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, देवेंद्र दस्तूरे, सार्थक बहुउद्देशीय संस्था के डॉक्टर फरकासे, डॉक्टर ओझा आदि मान्यवर उपस्थित थे। सोमवारी पेठ स्थित डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर भवन में वंदे मातरम नागरिक स्वास्थ्य सुविधा केंद्र का नामकरण भारतीय सेना के महावीर चक्र विजेता बलराम सिंह के नाम पर किया गया। इस केंद्र का संचालन करने की जिम्मेदारी सार्थक बहुउद्देशीय संस्था को दी गई है। इस अवसर पर भाषण देते हुए महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि nagpur के गरीब लोगों को बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए वंदे मातरम नागरिक स्वास्थ्य सुविधा केंद्र की अवधारणा शुरू की गई थी। nagpur शहर के विभिन्न हिस्सों में 75 केंद्र स्थापित किए जा रहे हैं और इसके तहत सोमवारी पेठ में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर भवन में नागरिकों की सुविधा के लिए केंद्र शुरू किया गया है। स्वास्थ्य केंद्र के माध्यम से नियमित स्वास्थ्य सुविधा मिलने से क्षेत्र के लोगों को काफी लाभ होगा। nagpur महानगर पालिका विकलांग व्यक्तियों के लिए विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं को लागू कर रहा है।
इसी पहल के अंतर्गत एकात्म मानवतावाद का संदेश देने वाले पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि के अवसर पर शुक्रवार को nagpur क्षेत्र के दिव्यांग व्यक्तियों के लिए वित्तीय सहायता योजना के अंतर्गत 25 दिव्यांग लाभार्थियों को महापौर दयाशंकर तिवारी के हाथों प्रत्येक को पचानवे हजार रुपए का चेक वितरित किया गया है। साथ ही महापौर ने पंतप्रधान आवास योजना के अंतर्गत पात्र पाए गए 9 दिव्यांग लाभार्थियों को प्रति व्यक्ति पचास हजार रुपए के चेक वितरित किए। इस तरह कुल मिलाकर 34 दिव्यांग लाभार्थियों को महापौर के हाथों चेक प्रदान किया गया। मनपा मुख्यालय में डॉक्टर पंजाबराव देशमुख की स्मृति स्थायी समिति सभागृह में हुए चेक वितरण कार्यक्रम में महापौर दयाशंकर तिवारी के साथ साथ उप महापौर मनीषा धावड़े, विरोधी पक्ष नेता तानाजी वनवे, महिला व बाल कल्याण समिति के अध्यक्ष दिव्या धुर्डे, वरिष्ठ नगर सेवक सुनील अग्रवाल, संदीप जाधव, नगर सेवक दिनेश यादव, उपायुक्त रविंद्र भेलावे, समाज विकास अधिकारी दिनकर उमरेडकर, नूतन मोरे आदि उपस्थित थे। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि nagpur शहर में दिव्यांग व्यक्तियों के लिए कल्याणकारी योजनाओं को गति मिले, इसके लिए मनपा के बजट में 7 करोड़ 5 लाख रुपए निधि का प्रबंध किया गया है। वार्ड 27 अ व न्यू वार्ड 30 के अंतर्गत आने वाले हसनबाग से स्वतंत्र नगर तक के परिसर में 2 करोड़ 5 लाख रुपए के सीवरेज कार्य को मंजूरी दी गई थी। इस कार्य का भूमि पूजन विधायक अभिजीत वंजारी के हाथों एवं विरोधी पार्टी के नेता तानाजी वनवे की अध्यक्षता में एवं प्रमुख अतिथि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रदेश महामंत्री कमलाकर घाटोले की उपस्थिति में संपन्न हुआ। इस सीवरेज कार्य से हसनबाग से Swatantra Nagar, Nandanvan colony, MIG colony, HIG, Sadbhav Nagar, Kavelu Gale, Darshan colony, Venkatesh Nagar, Vrindavan Nagar आदि इलाकों के निवासियों का लाभ होगा। इस कार्य के लिए मान्यवरों ने पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत और मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी का आभार माना। इस भूमि पूजन कार्यक्रम में वार्ड से विजय वनवे, अभिषेक गायधने, डॉक्टर उमाजी कोहले, संजय नगरारे, राजेंद्र कालमेघ, नाना जांभुलकर, मिलिंद गाड़गे, प्रशांत पाटिल, मधुकर पेठे, प्रभु वंजारी, पद्माकर कड़ू, राजू भंडारी, भांगे ठेकेदार के साथ साथ परिसर के अन्य गणमान्य नागरिकगण उपस्थित थे। nagpur महानगर पालिका की ओर से शुक्रवार को 10 प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की गई और सत्तर हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। उपद्रव खोजी दल ने गांधीबाग जोन के अंतर्गत नाग रोड स्थित एनआईटी सभागृह, वेलव सिद्ध सभागृह और जैन मंदिर सभागृह के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की और पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह लकड़गंज जोन के अंतर्गत अशोका एलाइट के खिलाफ भी कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। आशीनगर जोन के अंतर्गत टेकाना का कामठी रोड स्थित गोत्रा लॉन, प्रहलाद आनंद लॉन और ऑटोमोटिव चौक स्थित पंजाब लॉन के खिलाफ भी कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और तीस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। इसी तरह धरमपेठ जोन के अंतर्गत उपद्रव खोजी दल ने प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग के खिलाफ कार्रवाई की गई। टीम ने धरमपेठ एनआईटी कॉम्प्लेक्स में स्टोर मेंस वेयर पर प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने पर कार्रवाई की और पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में ये कार्रवाई की गई।
कामठी सांस्कृतिक कलाकार मंच द्वारा भारत रत्न स्वर सम्राज्ञी लता मंगेशकर के दुखद निधन पर नगर परिषद के अध्यक्ष शाहजहां सफात अंसारी व उपाध्यक्ष एहफाज अहमद के प्रमुख उपस्थिति में बस स्टैंड परिसर पर भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस अवसर पर कामठी सांस्कृतिक कलाकार मंच अध्यक्ष कैलाश मलिक, जस गायक धीरज पांडे, उमेश खरे, शेषराव ढबाले, प्रकाश गुप्ता, रविंद्र डेरिया, यूनुस भाई, विनोद शास्त्री, रामू महेंद्र, रमेश महेंद्र, डॉक्टर प्रकाश सुपारे, दिनेश खिचरे आदि गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे। कोविड 19 संकट के समय वैक्सीनेशन शिविर में मुसीबतों का सामना करने वाली व मृदुल स्वभाव की नागरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर शबनम खानोनी तथा एफिकोर संयम संस्था nagpur के नंदा एवं आनंद राउत का सत्कार किया गया। लगातार मरीजों से संपर्क में आने की वजह से कई बार डॉक्टर खानोनी की तबीयत बिगड़ जाती थी, लेकिन फिर भी वे अपनी सेवाएं प्रदान करती रही। उनकी इन सेवाओं को मद्देनजर रखते हुए रविवार को तेजस बहुउद्देशीय संस्था अध्यक्ष चंद्रशेखर अरगुलेवार के हस्ते एवं आशा सेविकाओं की उपस्थिति में प्रमाण पत्र प्रदान कर खानूनी एवं अन्य कोविड योद्धाओं को सम्मानित किया गया। इस अवसर पर नगर परिषद के अध्यक्ष शाहजहां सफात अंसारी, उपाध्यक्ष एहफाज अहमद, स्वास्थ्य सभापति मीनाक्षी बुरबुरे आदि मान्यवर उपस्थित थे। बिड़गांव ग्राम पंचायत द्वारा मातृभूमि सोसाइटी के पीछे अवैध रूप से कूड़ा फेंका जा रहा है और इसका खामियाजा कई स्थानीय नागरिकों को भुगतना पड़ रहा है। इस कचरे से निजात दिलाने की मांग स्थानीय नागरिकों ने की है। कांग्रेस ओबीसी सेल की जिला अध्यक्ष एवं जिला परिषद में कांग्रेस की सत्तापक्ष नेता प्रोफेसर अवंतिका रमेश लेकरुवाले एवं पंचायत समिति उपसभापति आशीष मल्लेवार के नेतृत्व में बिड़गांव के नागरिकों के एक प्रतिनिधि मंडल ने पंचायत समिति की बीडीओ अंशुजा गराटे से मुलाकात की और मातृभूमि सोसाइटी के पीछे फेंके जा रहे कचरे से निजात दिलाने की मांग की। इस मुद्दे पर बीडीओ अंशुजा गराटे ने बिड़गांव ग्राम पंचायत प्रशासन के संबंधित अधिकारियों को उचित कदम उठाने के निर्देश दिए। इस अवसर पर प्रमोद पटले, प्रमोद बोरकर सहित बिड़गांव के ग्रामवासी उपस्थित थे। तेजस बहुउद्देशीय संस्था ने कामठी, कन्हान आदि क्षेत्रों में भूखे एवं जरूरतमंद लोगों के लिए रोज एक मुट्ठी अन्न आपके द्वार पहल शुरू की है। इसके तहत विकलांग, मजबूर, बेसहारा परिवारों को 10 किलो चावल व 10 किलो गेहूं प्रदान किए जा रहे हैं। जरूरतमंदों को रोज एक मुट्ठी अन्न आपके द्वार कार्यक्रम के सफलतार्थ तेजस बहुउद्देशीय संस्था के मार्गदर्शक सुनील चोखारे, कैंटोनमेंट बोर्ड कामठी के पूर्व उपाध्यक्ष महेंद्र भूटानी, केंद्रीय शांतता समिति के सदस्य जयप्रकाश उर्फ बबलू तिवारी, मार्गदर्शक व वरिष्ठ पत्रकार एम ए जब्बार, बिल्डर अशोक धोपाड़कर, मनोज बत्रा, निर्मल दावानी, चंद्रशेखर अरगुलेवार, उपाध्यक्ष देवीदास पेटारे, ट्रेनीज हर्षल टेकाटे, दीपेश पाटिल, अमन शेख, भारती पंचपोगड़े सहित संस्था के पदाधिकारियों ने अथक परिश्रम किया।
ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2708 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर एक लाख बाईस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 4,800 रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत पांच मामलों में तेरह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे इकतीस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।